गुड मॉर्निंग आप देख रहे हैं मनी मॉर्निंग मैं हूं मीनु शर्मा स्वागत है आपका परसन फानेंस खबरों के इस बुलेटन में जहां हम लेकर आते हैं आपके लिए आपकी जेव और जिंदगी से जुड़ी खास खबरे तो चलिए शुरू करते हैं आज का बुल एक अपरेल 2023 से प्रभावी होंगी नहीं दरें 2023 में 70,000 करोड से जादा टोल कलेक्शन का रखा गया लक्षे सड़क परिवन एवन राजमार्क मंत्राले ने साल 2022 में जुटाया था 50,855 करोड रुपए का राजस्व दिगज FMCG कमपनी हिंदुस्तान यूरीन दीवर ने अपने कुछ प्रोड़क्ट के दाम घटाए एक लिटर लिक्विड सर्फ एकसल का दाम 220 रुपए से घटा कर किया गया 199 रुपए इजी वश लिक्विड का भाव 205 रुपए से घटा कर हुआ 180 रुपए 180 मीली लीटर विम लिक्विड की कीमतों को 20 रुपए से घटा कर किया गया 15 रुपए पंजाब नेशनल बैंक ने फेल्ड एटीम कैश विद्रॉल ट्रांसक्शन पर रिवाइस की फीस बैंक अकाउंट में परियाप्त फंड ना होने की वजह से एटीम विद्रॉल फेल होने पर देना होगा शुल्क पर ट्रांसक्शन 10 रुपए और जीस्टी का लगेगा शुल्क, एक अप्रेल से लागू होगा नया शुल्क बैंक डेबिट कार्ड और प्रिपेट कार्ड पर भी जादा वसुलेगा चार्ज सरकारने लगू बचत योजना में निवेश करने वालों को दीखुश खबरी अप्रेल जुनति माही के लिए लगू बचत योजना उपर ब्याजदर में की 70 आधार अंको की बढ़त वरिष्ट नागरेक बचत योजना, मासिक आई बचत योजना, सुकन्या समरिदी योजना, राष्ट्वे बचत पत्र और किसान विकास पत्र पर मिलेगा जाधा रिटन एकसिस बैंक और यस बैंक ने सेविक अकाउंट से जुड़ी विबिन सर्विसस पर बढ़ाई फीस, एक अप्रेल 2023 से लागू होंगी नई फीस और सत मासिक जमराशी में नहीं किया गया कोई बदलाव, नए अकाउंट खोलने के लिए इस बैंक ने कुछ सेविंग अकाउंट को किया बंद गती लिमिटेड ने चात्रों के लिए शुरू की स्टूडेंट एक्सप्रेस सर्विस, स्टूडेंट एक्सप्रेस सर्विस के जरीए चात्र किफायती दर पर अपने सामान को किसी भी शेहर में भेज सकेंगे, 10 लाग से जादा चात्र हर साल एक जगा से दूसरी जगा आते जाते हैं सर्फिस ट्रांस्पोर्टेशन मोड के लिए स्टूडेंट एक्स्प्रेस सर्विस के लिए 825 रुपए का फ्लाट रेट है गति एयर के लिए फीस है 21 रुपए सहारा समुद्वारा चलाई जा रही चार सहकारी समीतियों के 10 करोड से अधिक निवेशक को उनका पैसा ब्याज सहित मिलेगा केंद्रे ग्रह मंत्री अमिश्या ने निवेशकों को दिलाया भरोसा इन निवेशकों का धन सहारा की चार सहकारी समीतियों में फसा है निवेशको को ब्याज सहित पैसा लोटाने की प्रकरिया तीन चार महिनों में शुरू होगी नई विदेश व्यापार नीती में निर्यात उतक्रिष्ट शहरों की लिस्ट में किया गया है चार नए शहरों को शामिल फरिदाबाद, मुरादाबार, मिर्जापूर और वारंट सी का नाम जोणने से कुल शहरों की संख्या हुई 43 नई नीती का लक्षे भारती रुपे को वैश्विक मुद्रा बनाना और अंतराष्टे व्यपार में घरेलू मुद्रा को बढ़ावा देना है MSME के लिए संशोधिस रिण गैरंटी योजना एक अप्रेल से हुगी लागू एक करोड रुपे तक के कर्ज के लिए वार्शिक गैरंटी शुल्ग अधिक्तम 2 फिसदी से घटा कर किया 0.37 फिसद इसे छोटे कारोबारियों के लिए रिण की कुल लागत में आएगी कमी CGT MSME में 30 मार्च 2023 को डाली गई 8000 करोड रुपे की राशी वैश्विक्स तरपर प्रतिकुल परस्तितियों से प्रभावित होगी IT कंपनियों की आए व्रिदी क्रिसील के मताबिक IT शेत्र में राजस्व व्रिदी 2022 देश में थी 20 फिसदी इसकी तुलना में 2023-24 में व्रिदी घटकर 10-12 फिसदी रहने की अनुमान है इस वज़़ से IT कंपनियों नहीं भरती कर सकती है और कटोती साथी करमचाली लागत में भी आ सकती है कमी प्यास की कीमतों को नहीं गitzerने देगी सरकार रभी सतर में 3,0,2 टन प्यास की सानु से खरीदेगी सरकार अन अकैडमी 350 करमचारियों की करेगी और छटनी कमपनी अपने मुखे कारुबार को लाब दायक बनाने के लिए उठा रही है ये कदम वैश्विक स्तर पर आर्थिक सिती है दवाब में लक्षों को हासिल करने के लिए कमपनी अपने टीम के आकार में करेगी 12 फिसदी की कमी अभी अन अकैडमी में करमचारियों की संक्या है चावण सो आईपियो बाजार में 26 सुस्ती, 2022-23 में आईपियो में जुटाई राशी में आई 50 फिसदी से ज्यादा की गिरावट इस वर्ष आईपियो से जुटाए गए 52,116 करोड रुपे साल 2021-22 में आईपियो से कमपनियों ने जुटाए थे 11,547 करोड रुपे साल 2022-23 की चौथी तिमाई में पिछले 9 साल में सबसे कम आईपियो आई एकिकरित सुविदा प्रबंदन कंपनी अप डेटर सर्वेसे लिमिटेड लेकर आई है आईपियो पूंजी जुटाने के लिए सेवी के पास जमा कराई शुरू आती दस्तावेज आईपियो में 400 करोड रुपे तक के नए शेयर किये जाएंगे जारी कमपनी के प्रवर्टक और मुवजूदा शेयर धारक लाएंगे एक दशम लव तीन-तीन करोड शेयरों की बिकरी पेशकर्ष जुटाई राशी का उपियोग कर्ज जुकाने कारोवारी जुटों को पूरा करने और कमपनी का कामकाज करने के लिए किया जाएगा देश के आटो सेक्टर को एक बार फिर से सेमी कंड़क्टर की कमी का सामना करना पड़ रहा है इस वज़ा से आटो उतपादन प्रभावित होने की है आशंका ग्राहकों को गाड़ी डिलिवरी में हो सकती है और जादा देर चिप की कमी से मार्च में पैसेंजर वाहनों की उतपादन में आ सकती है 15 फीसदी तक की कमी गाड़ीों के पेंटिंग और्डर में होगा इससे और जादा इजाफा तो फिलाल आज के मनी मौर्णी के बुलेटन में बस इतना ही अपने काम की जरूरी खबरे और महत्पूर्ण खबरे देखने और समझने के लिए सब्स्क्राइब करें हमारे यूटूब चानल को परसनल फाइनस से जुड़े खास कारिक्रम देखने के लिए मनी नाइन के आपको डाउनलोड करना ना भूले बने रहे मनी नाइन के साथ नमस्कार परसन फाइन झाल यूब चार व्मस्कार